यानि संग पहले भी कभी राजनिती में नहीं गया अभी भी नहीं जाएगा और बाद में भी कभी नहीं जाएगा संग घातक की बापसी संग में कभी नहीं जो संग को घात करेगा संग को तोड़ेगा संग को नुफसान पहुचाएगा और वो पुरूब हो जाएगा फिर वो संग घात के आरोप में अगर निरूपित हो जाता है तो उसकी संग के अंदर बापसी कभी नहीं होगी और दस्वा है ये जो नो नियम है उप्रोक्त नो विने है ये संग का आधार है ये ना कभी बदले जाएंगे ना खत्म किये जाएंगे ना कभी अमाने किये जाएंगे आज हम यहां छटे नियम पर बात करेंगे पंजी करण कभी नहीं यानि संग का पंजी करण कभी नहीं अगर आप सब लोग ध्यान दें और ध्यान से अगर सारी बात समझें तो आपको जानके हैरानी होगी इस बात की कि यहां जो पूरा भारत है पूरे भारत का कहीं कोई रे चोटा भारत है जब यह महा भारत था तब की बात की अगर हम करें तो इसका कहीं कोई रेश्ट्रेशन इसका कहीं कोई पंजीक्रण या कहीं किसी रेश्टर में दर्ज नहीं होता कि यह इसका हमने रेश्ट्रेशन या पंजीक्रण कराया है यानि भारत इतना बड़ा है उसक अधिकतर समण हैं और वही भारत है जब भारत का पंजीकर्ण नहीं हो सकता तो भारत के सब लोगों का भी पंजीकर्ण नहीं हो सकता कौन करेगा कौन उनसे बड़ी बर्डी है जो करेगा किसलिए संघ का कभी भी राइस्टेशन या पंजीकlex कोई सोचे तो वह मूर्ख है क्योंकि 120 करण लोगों को कौन पंजीकर करेगा कौन उनका रिष्ट्रेशन करेगा और भारत के अंदर जो संग पहले बने हैं उनका कहीं कोई registration या किसी राजा के यहां दर्ड होना या किसी राजा के दरवार में संग की पेसी होना या राजा के सामने संग खड़ा होना कभी नहीं हुआ संग के सामने राजा पेस होता है संग के सामने लोग पेस होते हैं संग के क्यों पास किया है क्यों पारित किया है कि सर्मन संका कभी रैश्टेसन नहीं होगा पहले समझें कि जो रैश्टेसन की प्रिक्रिया है वो है क्या यानि कि जो पंजीकलन की प्रिक्रिया है वो क्या है क्यों उसे कराते हैं कैसे उसे कराते हैं कब कराते हैं उसमें क्या क्या ची की संख्यां 39,00,000 आ गई यानि हम पर दोहरी मार पड़ी कि हमारा संग तूटा तो उसकी 6,743 टुकड़े हुए जो जातियों के नाम से जाने गए और फिस 6,743 जातियों के टूड़े टूटे तो 39,00,000 संग्ठरों के नाम से जाने गए यानि अब हम 29,00,000,000,000,000,000,000,000,000, 43,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 उसी रेश्टेसन से पता चलता है कि इतने सारे संग्ठर बने उने तो रेश्टेसन किसका होता है यानि कि जो पंजीकरन है वो किसका होता है पंजीकरन होता है वस्तूओं का व्यक्ति का पंजीकरन नहीं होता वस्तूओं का पंजीकरन होता है जितनी वस्तूओं है जैसे कार है जैसे घर है जैसे खेत है जैसे फैक्टरी है जैसे बंदू का लाइसंस है इन सब वस्तों के पंजीकन होते हैं रेश्टेशन होते हैं तो रेश्टेशन लोग इसलिए कराते हैं कि वो इसके मालिक रहें और मालिकाना हक उनके पास रहे कल को कोई वाद विवाद हो तो वो क कोई भी संख्षन बनता है सबसे पहले उसके मालिक आ जाते हैं क्योंकि रइश्टेसं की यह डिमांड होती है कि आपको कम से कम साथ लोग उसमें लेके आने हैं रिश्टा रेक्ट के अंदर दिया रहे ही हो सकते हैं मने मिनीवन साथ हैं तो साथ लोग वो चुनते हैं उसमें कोई वो कैशिर बन जाता है कोई जनरल सेकर्टी बन जाता है कोई उसमें परढ़ान बन जाता है कोई उसमें सची बन जाता है इस तरह से वो बढ़ जाते हैं और बटने के बाद वो अपनी अपने हिस्से की रजश्टी करा लेते हैं और वो साथ उसके मालिक या बीस उसके मालिक आना हक में बन जाता है जब किसी लोगों के सम्हू का या लोगों के गुरुप का कोई मालिक बन जाता है तो फिर लोगों को उन मालिकों के इसारे पर काम करना पड़ता है और उसमें जो फाइनेंस वाला मालिक होता है उसको पैसा दना होता है और वो पैसे का मालिक होत समझ संग का प्रैंसिपल है इसलिए संग का मालिक संग रहेगा तो संग के सारे लोग संग के मालिक रहेंगे अब सब लोगों के नाम तो क्या सकती और 200 instrument factory बहुत बड़ी संख्या बहुत बड़ी पावर होते हैं और वो आप इसकी देष्टी कराओगे तो उसका कोई फायदा होने वाला नहीं है और जिन जिन लोगों ने छोटे छोटे गरूप की रश्टी कराई है वो रश्टी कराते ही गरूप बतवारी के तरफ बढ़ जाते हैं क्योंकि जो मालिका नहाग जिसको मिल जाता है वो छोड़ना नहीं चाहेता वो कहता है मैं इसका मालिक हूं मेरे सिक्टार्याथर्टी हूं खाता मेरे नाम से चलता है तो बदलता नहीं और ऐसे वी किस्टे देखे गए हैं कि जिन लोगों हुँषारं कस्का में कि उन्होंने लिक दिया कि हम इसके आजीवन परधान रहेंगे और लोगों को पता ही नहीं ता उसमें उन्होंने क्या कर दिया ऐसे बहुत सारे और गय किसी संख्चरा करता है तो वो उसकी प्रॉपर्टी हो जाती है और जब उसकी प्रॉपर्टी हो जाती है तो वो उसको बढ़ाने की बजाए उसको रखाना सुरू कर देता है और उसको खाना सुरू कर देता है बहुत सारे लोगों ने जिन्हों ने रश्टियां कराई बहुत सारे लोगों न क्योंकि जिनके नाम रश्टी होती है वो छोड़ते नहीं और चुनाव वहां होते नहीं और पब्लिक की वहां पर कोई भागिदारी रहती नहीं तो वो मिनास का कारण बन जाते हैं इसलिए रश्टार एक्ट और रश्टी से फाइदा नहीं है कोई भी सिवाए नुपसान के क्योंकि सामुहिक प्रॉपर्टी को जब कुछ लोग रश्टी एक के नाम पर अपने नाम लिखवा लेते हैं तो उनके मन में लालच जग जाता है किसी तरह का लालच हो सकता है सबसे ज्यादा तो पैसे का और जाजात का लालच है जो जगड़े देखने माया है और तीसरा है एहम का लालच वह एहम इतना इगो इतना बढ़ जाता है कि वह आप असमेट तकरा जाते हैं और वो तूट जाते हैं जो परानी संस्था बनी हैं अगर आपको ध्यान हो जो बामसे बनी थी 1978 में उसका रिश्टेशन नहीं था और जब तक उसका रिश्टेशन नहीं था वो बिल्कुर ठीक चली और जब उसका रेश्टेर्शन हो गया और वो टुकड़े तूटने लगी तब से अठारे बीस चालिस पता नहीं कितने तुकड़े उसके होगे और सारे रेश्टर्ड हैं अगर रेश्टर्ड होने से किसी चीज की सेफ्टी होती रेश्टर्ड होने स तूटन या तूट रुक जाती तो बाम सेफ जो पहली बार रेश्टेर्ट हुई थी दुबारा से तूटती नहीं पर वह लगाता तूटती रही वह आज भी तूटी अभी कुछ मेने पहले फिर तूटी इसलिए रेश्टेर्शन होना किसी चीज के ठीक होने की या जुड़ हाथ पर भी नहीं मारता और कहीं वो शो भी नहीं है पर वो सबसे मजबूत चलता है और उससे भी ज्यादा मजबूत है जो भारत का सबसे पहला संग है जो बुद्ध का बुद्ध से पहले का समर संग है वो बहुर और भी ज्यादा मजबूत है वो इसलिए मजबूत है क्य जो हमारा जो संग है वो हम भूल गए या हमको बना दिया या हमको ये कह दिया हम तो सर्मन हैं सर्म करने वाले हैं सर्म जीमी हैं सर्मिक हैं हमारी उलादें वही सर्मिक रहेंगी मजदूर रहेंगी बेलदार रहेंगी हमारे दिमाग में भढ़ दिया अगर समर्ण बना रहता तो समच संवझ में आजाता जल्दी तो वह संग हम पहले भी نिकाल के ले आते बहुत पहले हमारे जो बुजूर्ग हैं वो पहले निकाल के ले आते क्योंकि दो संगन स्रड़म करें बोलते हैं इसलिए सबसे बड़ा जो संग है 120 करोण लोगों का यह समझना जाएगा इसलिए इसके पंजीकरण की जरूत नहीं है समझना जब अपनी उचाई लेगा तो यह पंजीकरण संग गौन पर नहीं कर सकता और समझना भारत के एक लेंट है 120 करोण लोगों का जो संग है वो भारत लिव बारत वर्स है इसलिए जितने भी एकांट हैं उनकी संग को आवश्क्त नहीं है आपने देखा होगा के कारिकरम पे कारिकरम लग रहे हैं पर कोई बी ऐसा एकाउं सकता पहली बात तो इसका पुलेगा नहीं कि हर्व्यक्ति का einचा उसा सभिन नहीं संके नहीं नहीं है वो सब समल की है ज forms क्यों कि कराएंग तो जब है ही समों का तो उसका क्यों कराएंगे किसी समण के अगर नाम है तो वो समण का ही तो है समण का ही तो है आपको इस्तमाल करना है जैसे चंदोसी के अंदर एक बैंक के हौल इस्तमाल किया आपने समण का था उसने हमको आड़ घंटे के लिए इस्तमाल करने को दिया हमें मिल गया तो वो समण का ही है हमें उस बैंक के होल की रिष्टी नहीं करानी है समण संका जो व्यक्ति का जो बैंक के होल है वो समण संका ही है इसलिए जितनी जा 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 जितने मकान जितने घर जितने दफ्तर जितनी भी चीज़ें है वो सब समण संकी है सिर्फ आपने इस्तमाल करनी है समण संक के अगर आपको संशे नहीं अपने संग देंगे अगर आपको संग के कुछ हो जाएगी कुछ लेके भग जाएगा तो आप के एक हजार रइश्टेसन करा लो फिर बीस में गब्र हो जाए इसलिए अगर नियत अच्छी है तो हर व्यक्ति यहां इमानदार और बढ़िया और हर व्यक्ति का जो काम है वो लाजवाब है इसका कोई जवाब नहीं है और अगर नियत खराब है तो कितनी सुख्चा कर लेन कोई फाइदा नहीं है किसन्गों को लेकर बहग जाएगा किा भाग जाएगा इसका समढ़ संग के अंदर है क्या बेसी तरी संढ़ संग के अंदर लोगों का विस्वास और लोगों का जो नियम समर्संग के बनाए हैं और जो वो मानते हैं वो समर्संग की पूजी है जो हम इखटे होते हैं जो हम संगती करते हैं वो समर्संग है समर्संग कहीं किताब में नहीं है समर्संग कहीं पोश्टर में नहीं है समर्संग कहीं रेश्टी में नहीं है समर्संग किसी के पा कि यहां से पैसा हमारे पास है नहीं और अगर कोई पैसा ले के भी जाएगा तो क्या ले के जाएगा क्योंकि पैसा यहां इक्षटा करते नहीं और एकाउंट कोई है नहीं तो कोई इसको बंद नहीं कर सकता को इसको खोल नहीं सकता तो पैसे को ले के जा नहीं सकता समर्संग कोई जाजाद बनाता नहीं क्योंकि समर्संग जब रेष्टी नहीं करता तो प्रॉपर्टी कैसे बनाएगा जितनी भी प्रॉपर्टी है वो सब समर्संग की है तो लोगों की प्रॉपर्टी है समर्संग के काम आती है लोगों के काम आती है तो support में चला गया या उसने कोई ब्यान दे दिया किसी के support में या उसने कोई बात कहा दी support में तो जाए अकिला जाए यहां उसके पास में अकेली की authority है कि वो संगी है पूरे संगी authority तो संगी देता है जब संगी खटा होता है और जब संग बैठता है और जब संग say तप कुस्ता है तो पत है नहीं कि एक एक नहीं करता है तो संगी कर सकते है तो पद है नहीं तो जसटा है तो फिर्वक्तर ज़िए को जादा काम करने वाले उनको प्रवक्ता बोलते हैं वो भी यहां चिन्नित करते हैं कि यह नेता है, यहां सीख रहे हैं, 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 तो कोई आदमी अगर यहां से चेहरा चमता के चला भी जाए, मालो यहां बार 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 कोई आके कहे के वो कंसेप्ट दे रहा है, कोई कहे के बाहर जाकि को बाइशन दे रहा है मिटिंग विडियो बनाता है या कोई अपने नाम से पोष्ट बनाता है चमका ले चेहा चेहा चमका ले और चेहा चमता कि चला जाए कि की यहां तो वैसे जोंट कर रख ही है लाdसमे 가지고 में normal लहेगा जाए जाकर राजनिती करें सम्नोगों राजनिती करने चाहिए कौन मरे करता है तो उसकी पहले से छोट है तो जोतिमिया, चतना और राजनिती कर ले जिसको करना खूब चमका है जितना काम लेने के लिए हैं फिर संग जो डिशाइड करें करें तो कोई आद्म है क्या कर लेगा कोई आत्मmbol scored कों नुकसाल पहुंचा लेगा संग को करेगा संग के वारे में कुछ उल्टा elas यह किसी व्यक्ति को चिन्नित करके कहेगा यह व्यक्ति ऐसा है वैसा है वैसा है पर अगर वो एक उंगली संग की तरफ उठाएगा तो तीन उगली उसे अपनी तरफ उठानी पड़ेगी तो कि संग पूछता है और संग कहता है अरे भाई जब महां काम करने की छूट थी तो तुने काम क्या किया ज़रा बता वह जब अपनी बात कहता संग माने या ना माने कोई तेरी बात तो कहेगा तो को जरूरी है कि संग तेरी बात सारी माने माने बहुमस्ज इसकी माने का चलेगी तो तीन सभी क्टि है वो सभी लोगों के पास है एक व्यक्ति जाना चाहे तो इक आदमिया नुपसान होगा पर संग का नुफसान नहीं होगा यह नुफसां संघ्ण होते हैं यह जहां पंजिकन होते हैं कि कोई आदमी आया और वो सारे कि सारे पूरी रश्टी के मालिक की अधिकार को लिया पैसा भी निकाल के ले गया कोई आदे सी पारित कर दिया और वहां से हटा भी नहीं और प्रधानी बना रहा पता चला कि ऐसी हजारों संस्थाएं हैं जिनके प्रधान मरने को त्यार हैं डैड बोडी उनकी पड़ी भला-बला होने वाला है इसलिए यह जो नियम है छटा नियम कि समर्संग में किसी भी तरह का पंजी करांगे समर्संग खता मों जाएगा तर इसमें जो लोग अलग जाना चाहिएंगे उस संग बना आएगी नहीं क्योंकि यहां अब फिल्ट्रेशन तेज है जिसको समझ संग के नियम पसंद नहीं आते वो रुकी नहीं पाता वो चला जाता है और ऐसे व्यक्तिव आने भी बंद हो गए है जो संगिय वही आएगा और संग अब तेजी से बढ़ रहा है इसकी संगती बढ़ रही है इसकी लगाताल लगाताल मीटिंग बढ़ रही है अभी एक मीटिंग हुई है जो इधर हड़ोई में हुई है कल और दो तीन मीटिंगों का और आ गया आज मुझे बता रहे थे डॉक्टर स्वामी के यहां बरेली के अंदर और सीतापुर के अंदर और एक एक जिला नहीं हो रही है के । दॉक्टर स्वामी के चेहरे में करा जाते लोग आ जाते सारे के कारण यह कारण यह है को पुराना नीयम है और जो समण संग की मानेता है वो खून के अंदर है और वो बिल्कुल सुद्ध और प्याओर है अगर कोई व्यक्ति सुद्ध मन से और अच्छे विने से अच्छे ध्यान से अच्छी नियत से अगर समण संग के नियमों पर चल कर काम करता है लोग चुंबक की तरह खिचके आएं कर नहीं है पर समर्द संग की नीतियों में और समर्द संग के खट्टे होने में और सब की खट्टी ताकत में यह कहते हैं कि समर्द संग जंगल में भी मंगल कर सकता है और जहां समर्द संग नहीं है वहां मंगल भी जंगल हो जाएगा यह बात इतनी सच है जितनी की ये बात सच है कि अब हमारे अच्छे दिन बहुत तेरी से आ रहे हैं तो कि हमारी जो जिद है वो जुड़ने की जुड़ेंगे जीतेंगे जहां जहां हम जुड़ें हैं वहां वहां हम जीते हैं जब जब जुड़ें हैं तब तब जीते हैं जो जो जीत नहीं सकते, जो जुड़े पहले वो जीत गए, जब तूटे तो हार गए, इसलिए संग जो होता है, वो हमेशा शिकारी होता है, और जो संग से बहार होता है, वो हमेशा शिकार होता है, तो आपको करना है कि आपको संग के साथ रहके शिकारी बनना है, या संग से अलग के शिकार बनना है क्योंकि जिसको शिकार बनना पसंद हो वो संग से अलग जाए और जिसको शिकारी बनना हो वो संग में आख बंतर के आजाए संगं नमामी धन्यवाद अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है अपने पेज़ पे अपने टूटर पे या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं, आप यूटूब पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं, इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेणम गच्छामी तूंतियं पी बुद्ध updating सेणम गच्छामी तूंतियं पी बुद्ध सर्णम गच्छामी दूतियं पी धम्ममर सर्णु गच्छामू दूतियं पी धम्ममर सर्णु गच्छामू दूतियं पी सर्णु गच्छामू दूतियं पी सर्णु सर्णु गच्छामू ततियं पी बुद्धम सर्मां गच्छामी ततियं पी संदम सर्मां गच्छामी